दोस्तो आज हम लोग इस वीडियो में गंबीर सरजरी के कारण होने वाले गहाव या फिर गंबीर इंफेक्शन को ठीक करने वाली दवा के लिए हम 345 एमजी टेबलेट के बारे में पूरा डिटेल्स में बात करेंगे जैसे एक कोन सी कमपनी की दवा है इसके composition क्या है इसके फायदे और side effects क्या है इसके इसके इस्तिमाल करने के तरीके और DOGE क्या है और इसका price कितना है तो दोस्तो वीडियो को प्लीज आप लोग पूरा complete जरूर देखेगा ताकि हर एक चीज़ आसानी से समझ में आ जाये और अगर आप लोग मेरे वीडियो पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर दबा लीजेगा मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही नोलिजिवल वीडियो ज हमेशा लाता रहता हूँ तो चले दोस्तो हम लोग वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं नमस्कार दोस्तो मैं हूर अंधिर आप लोग का अपना यूटूब चैनल मेडिसिन इंक्वारी एंड हेल्थ टिप्स में स्वागत करता हूँ तो दोस्तो कलेवम 345 mg टैबलेट को LKM Laboratories Limited Company के दोरा बना जाता है अगर हम लोग इसके कॉमपोजिशन की बात करें तो इसमें अमोकसिलिन 250 mg और कलावूलिनिक एसेड 105 mg होता है अब हम लोग इसके फाइदे और इसके बेनिफिट्स के बारे में जान लेते हैं तो दोस्तो कलेवम 345 mg टैबलेट दो दवाओं की कॉमबिनेशन वाली एक पेनिसिलिन परकार की एंटिवाटिक दवा है जो सरीर को वेक्टेर के कारण होने वाले संकरबन यानि इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करता है तो चली हम लोग इसके फाइद और इसके प्रॉब्लम्स के बारे में थोड़ा और डिटेल्स में समझनी की कोसिस करते हैं दोस्तो जैसे अगर सरीर में किसी जगह पर किसी प्रकार का चोट लगा है और उस जगह पर गहा हो गया हो इसके अलवा फेफडा में इनफेक्षन हो गया है नीमोनिया के प्रॉबलम हो गई है नाग गला और इसकिन में होने वाले गंभीर इनफेक्षन को ठीक करने के लिए कलेवम 375 टेबलेट का यूज किया जाता है साथ ही सरेर के हड्यों और जॉइंट्स में होने वाले संकरमन को भी ये दवा ठीक करने का काम करती है ये दवा इनफेक्षन फिलाने वाले सोचम जीवों को मार कर उसके ब्रीधी को रोकता है और उसका इलाज करता है अब हम लोग इसके साइड इफेक्ट के बारे में जानते हैं तो दोस्तो इसके साइड इफेक्ट होना मिसली होना स्किन में रैसेस होना बदंदर्ध होना और दस्त होना इतने सारे साइड इफेक्ट दोस्तो रेर है जल्दी होते नहीं है होने से अपने डॉक्टर से जरू लेकिन दोस्तों इस दवा का एक साइड इफेक्ट है जो इस दवा की यूज करने के समय आपको रोजना तिन से चार बार लेटरिन जाना पड़ सकता है और आपका लेटरिन पतला हो सकता है लेकिन ये एक कॉमन प्रॉब्लम में इससे घवराने की कोई जरूरत नहीं है अब ह हम लोग क्लेवं 345 mg टेबलेट के प्रैस के बारे में जानते हैं तो इसका प्रैस 208 रूपिया पर 10 टेबलेट है तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को इस वीडियो से रिलेटेड हर एक चीज़ आसानी से समझ में आ गई होगी अगर ये वीडियो आप लो